नमस्कार साथियों, मैं मनीष पाल आप सभी का आपके अपने चैनल में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। आज हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा 11 की राजनीति विज्ञान और सबसे शानदार जबरदस्त जिंदाबाद वाला चैप्टर हमारा चल रहा है। चैप्टर हमारा चल रहा है भारतीय संविधान में अधिकार। ओके, जैसे कि आपका पढ़ना अधिकार है और पढ़ करके कुछ बनना और जीवन में कुछ बेहतरीन जीवन जीना, ये भी आपका अधिकार है। उन्हीं अधिकारों की हम लोग चर्चा कर रहे हैं और आज है हमारा लेक्चर नंबर सिक्स। और इस लेक्चर नंबर सिक्स में हमें क्या पढ़ेंगे, आज कौन सा अधिकार की चर्चा होगी सर? आज होगी धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। ओके, फिर उसके बाद आस्था और प्रार्थना की स्वतंत्रता पढ़ेंगे और फिर बात करेंगे सभी धर्मों की समानता। ओके, तो चलिए आइए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें तो हम लोग बात कर रहे हैं मौलिक अधिकारों की, और मौलिक अधिकार भारत के में टोटल है छह। ओके, उन छह मौलिक अधिकारों में से हमने कितने मौलिक अधिकार अभी तक पढ़ लिए हैं? तीन मौलिक अधिकार पढ़ लिए। पहला जो मौलिक अधिकार था वो था समता का अधिकार। अब आपको हर लेक्चर में रिवाइज करते हुए जाना है। जब मैं ये कह रहा हूं, जब ये चैप्टर आपका पूरा कंप्लीट हो जाए और अगर आपसे आर्टिकल 12 से 35 और 35 भी नहीं तो 12 से 32 तक अगर कोई कुछ पूछ लेना तो आपकी टिप्स पर आपकी जुबान पे होना चाहिए। आपको इसलिए नहीं पढ़ना है कि आपको कक्षा 11 पास करनी है, आपको इसलिए नहीं पढ़ना है कि ट्वेल्थ में जाएंगे इसलिए नहीं, आपको इसलिए पढ़ना है क्योंकि आपको कलेक्टर बनना है, आपको इसलिए पढ़ना है क्योंकि आप भारत के नागरिक और भारत के नागरिक होने के तहत हमें हमारे मौलिक अधिकारों का पूरा ज्ञान, संपूर्ण जो ज्ञान है, नॉलेज है, वो होना चाहिए। तो समता का अधिकार ये हमने कौन से आर्टिकल में पढ़ा? आर्टिकल 14 से 18 में हमने पढ़ा। दूसरा जो हमने पढ़ा स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार ये हमने आर्टिकल 19 से 22 में पढ़ा। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार ये हम लोगों ने पढ़ा आर्टिकल 23 और 24 में। ओके, और अब आज हमारा कौन सा है? धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार या धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। इसमें जो हम आर्टिकल कवर करेंगे वो करेंगे 25 से 28 तक। ओके, कितने आर्टिकल कवर करेंगे? चार आर्टिकल कवर करेंगे, चार अनुच्छेद हम लोग पढ़ेंगे, अनुच्छेद 25, अनुच्छेद 26, अनुच्छेद 27 और अनुच्छेद 28। पहले अपन लोग इन जो चारों अनुच्छेद है, अनुच्छेद 25, 26, 27 और 28, इनको एक बार पूरे चारों को एक साथ अच्छे से समझेंगे। इनको समझने के बाद जो हमारा बुक का कंटेंट है ना, वो आपको सही से समझ में आ जाएगा। बहुत सी बार जब हमें कोई कुछ लोग कहते हैं, जैसे कि कोई कहता है सुबह जल्दी उठा करो, क्यों? कौन सी किताब में लिखा हुआ है सुबह जल्दी उठना है? बेटा रात को थोड़ा जल्दी सो जाए, क्यों? कौन सी किताब में लिखा हुआ है जल्दी सोना। तो हम बार बार में क्या है ना, सबूत बहुत मांगते हैं, कौन सी किताब में लिखा हुआ है, कौन से ग्रंथ में लिखा हुआ है, कहाँ लिखा हुआ है। ऐसी चीजें आप भी करते होंगे, सभी करते हैं, ठीक है ना। ओके बेटा पढ़ लिया कर, क्यों, कौन सी किताब में लिखा हुआ है। फिर जो मम्मी वो एक गाल पे किताब छापती है ना, बस उस किताब में सब कुछ लिखा हुआ होता है। तो इसलिए अगर कभी आप किसी से बातचीत कर रहे हैं, कभी किसी से किसी मुद्दे को लेकर के आप समझा रहे हैं, तो आपके पास प्रूफ करने के लिए ये रहना चाहिए कि यार जो मैंने ये बात बोली है उस भा-, हमारे भारत के संविधान के उस अनुच्छेद में वहां पर ये बात लिखी हुई है। तो आपकी बात पे क्या है, चार चांद लग जाते हैं। आपकी बात पे आप रीजन दे रहे हैं, तर्क दे रहे हैं, जो तर्क जो देता है ना उस व्यक्ति की सुनी जाती है। तर्क जो व्यक्ति देता है, उसी जो रीजन देता है, आइडिया देता है, उसी की बातें सुनी जाती है। बाकी फालतू तो बोलने वाले हजारों लाखों की संख्या में लोग हैं। तो अगर आप भी तर्क देना चाहते हैं, आप भी रीजन देना चाहते हैं, तो आपको ये जो अनुच्छेदों में मैं सब कुछ बता रहा हूँ, ये आर्टिकल्स आपको बहुत अच्छे से याद होने चाहिए। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले बात करते हैं आर्टिकल 25 या अनुच्छेद 25 की। अनुच्छेद 25 कहता है अंतःकरण की और धर्म की अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता है। इसमें तीन चार बातें जोड़ी गई है। अंतःकरण की कही गई है, मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता दी गई। आइए एक एक को समझते हैं। सबसे पहले कहा गया है अंतःकरण की स्वतंत्रता। अंतःकरण की स्वतंत्रता का मतलब क्या है? आपको आंतरिक स्वतंत्रता दी गई है। आंतरिक, आंतरिक का मतलब क्या होता है? इंटरनल। आपको इंटरनल स्वतंत्रता दी गई कि भाई आप जिस भी प्रकार से आप ईश्वर से संबंध जोड़ना चाहते हैं आप संबंध जोड़ सकते हैं, आप अपनी अंतरात्मा के हिसाब से आप लोग चल सकते हैं। तो जो आपकी कॉन्साइसनेस है, जो आपकी अंतरात्मा है, आप उसके हिसाब से क्या है चल सकते हैं। आपको अंतकरण करने की स्वतंत्रता है, आजादी है। आप अपने ईश्वर के साथ जिस भी हिसाब से चाहे उस हिसाब से आप संबंध जोड़ सकते हैं, स्थापित कर सकते हैं। आपको अपने अंतरात्मा की आवाज सुनने का पूरा पूरा अधिकार है। दूसरे में कहा गया मानने का अधिकार। आप जिस भी भगवान को मानते हैं उस भगवान को या उस भगवान के रूप को, किसी भी रूप को आप मान सकते हैं, आपको किसी प्रकार का कोई बाध्य नहीं कर सकता। तो आपको अपने भगवान को, आपको अपने भगवान के साथ संबंध बनाना और आप अपने भगवान को मानते हैं, इसकी आपको पूरा पूरा इजाजत दी गई है। तो मानने का अधिकार। देखिए अंतःकरण की स्वतंत्रता में बात करेंगे अंतरात्मा, आपकी जो अंतरात्मा है वो स्वतंत्र है। आप अपने ईश्वर के साथ किस प्रकार से संबंध जोड़ते हैं वो आपकी मर्जी। ओके, दूसरे में ये बात कही गई मानने का अधिकार, आप कौन से भगवान को, कौन से ईश्वर को और उनके कौन से रूप को मानते हैं यह आपकी मर्जी है, आपको कोई रोक नहीं सकता। जैसे कि मैं कहूं कि भाई आज मैं अपने गुरुदेव को मानता हूं, मैं सब कुछ उन्हीं को मानता हूं, तो मुझे कोई मना नहीं कर सकता कि नहीं नहीं भाई गुरु को क्यों मानता है, ठीक है, उस भगवान को मान या उनको मान, नहीं, कोई दबाव नहीं बना। मुझे अपने भगवान को मानने का अधिकार है और मुझे उनके साथ कैसे संबंध स्थापित करने हैं, किस प्रकार से स्थापित करने हैं, ये मेरे अंतःकरण, मेरी अंतरात्मा जैसा कहेगी मैं वैसा कर लूंगा, तो इनकी मुझे इजाजत है।
दूसरी, तीसरे में कहा गया आचरण का अधिकार। आचरण का मतलब क्या होता है? बिहेव करने का, ठीक है। हम कहते हैं ना आपका आचरण सुधारिए, ठीक है, आप अपना आचरण सुधारिए। बिहेवियर जो है ना, हमें हमारा बिहेवियर हमेशा अच्छा रखना चाहिए। तो आचरण का अधिकार, अब यहाँ पर आचरण कौन सा है भाई? आप जिस भी धर्म से जुड़े हुए हो उस धार्मिक की आपकी कोई पूजा पाठ हो, आप वो पूजा पाठ कर सकते हैं। आपको उस पूजा पाठ के लिए, उन धार्मिक क्रियाओं के लिए कोई किसी प्रकार का मना नहीं कर सकता। तो आप जैसा आचरण करना चाहते हैं कर सकते हैं। और इन अनुच्छेदों में एक बात और बेहतरीन है, आप बिना भय के, बिना डर के आप अपने धर्म की बात कर सकते हैं, आप अपने जो भगवान है उनकी बात कर सकते हैं, आप अपने जो धार्मिक पूजा पाठ है वो कर सकते हैं, आपको किसी प्रकार का कोई डर या भय नहीं होना चाहिए। फिर बात आती है प्रसार का अधिकार, प्रसार या प्रचार का अधिकार। यहां पर यह बात कही गई कि आप अपने धार्मिक विचारों को या धार्मिक जो विचार हैं उनको प्रचार प्रसार कर सकते हैं। धार्मिक विचारों का प्रचार प्रसार मतलब लोगों को उनके बारे में आप बता सकते हैं, समझा सकते हैं। पर यहां पर एक बात ध्यान दीजिएगा, जब हम बात करते हैं कि धार्मिक विचारों का प्रचार प्रसार करना, यहां पर यह है कि जैसे मैं जिस धर्म से हूं, मैं उस धर्म के बारे में बता सकता हूं कि हमारे धर्म में यह लिखा हुआ है, हमारे धर्म में यह है, हमारे धर्म ऐसा कहता है, हमारे धर्म ऐसा कहता है। मैं सिर्फ बता सकता हूं, मैं अपने धर्म का प्रचार प्रसार कर सकता हूं, परंतु मैं किसी को जबरदस्ती ये नहीं कह सकता कि चल मेरे धर्म में जुड़ जा। जब हम किसी को जबरदस्ती धर्म में जोड़ने की बात कहते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? धर्मांतरण कहा जाता है। देखिए, धर्मांतरण का मतलब यह है कि आप धर्म का परिवर्तन कर लें, आप धर्म चेंज कर दें। धर्मांतरण या धर्म परिवर्तन जो होता है, यह हमेशा धर्म परिवर्तन ऐसा नहीं है कि जबरदस्ती में करा जाए। जैसे आज मान लीजिए मैं हूं, मुझे लगता है कि नहीं नहीं मुझे दूसरे धर्म में जाना चाहिए, तो मैं दूसरे धर्म में चला जाऊंगा, मैं अपना धर्म अपना लूंगा। मुझे यहां पे छूट दी गई है। इन चार अनुच्छेदों में, इन अनुच्छेद 25 के जो चार भाग हैं, उन चार भागों में मुझे ये छूट दी गई है कि मैं चाहूं जिस धर्म का पालन करूं, मुझे पूरी छूट है। मैं चाहूं आज हिंदू से मैं बौद्ध भी बन सकता हूं, मैं चाहूं जैन भी बन सकता हूं, मैं चाहूं इस्लाम की जो शिक्षा है उसको भी ग्रहण कर सकता हूं, और मैं चाहूं तो मैं हिंदू तो मैं हिंदू धर्म की शिक्षा भी ग्रहण कर सकता हूं। मुझे कोई किसी प्रकार की रोक टोक मेरे ऊपर नहीं लगा सकता कि नहीं नहीं भाई आप इसी धर्म की बात मानो। तो हम बात कर रहे थे कि जब प्रचार प्रसार करा जा रहा है, आप अपनी जो सूचना है वो लोगों तक दे सकते हैं, आप अपने विचारों को प्रकट कर सकते हैं, परंतु किसी को जबरदस्ती नहीं कह सकता कि चल तू मेरे धर्म में जुड़ जा। नहीं, जब आप इस प्रकार से अगर जबरन आप धर्मांतरण कर रहे हैं तो वो फिर क्या है? अपराध है। जबरन जो आप कर रहे हैं वो क्या है? अपराध है। पर इंसान व्यक्ति अपनी इच्छा से धर्मांतरण करता है, अगर अपनी इच्छा से धर्म को चेंज कर लेता है, कन्वर्ट कर लेता है, तो वो पाप नहीं है, वो अन्याय नहीं। तो इस अनुच्छेद 25 में चार बातों की आजादी या स्वतंत्रता हमें दी गई। पहली अंतःकरण की स्वतंत्रता, मतलब आंतरिक स्वतंत्रता हमें दे दी गई। अंतरात्मा से हम स्वतंत्र हैं, हम जैसा भी ईश्वर के साथ संबंध बनाना चाहे हम बना सकते हैं। मानने का अधिकार है, हम भगवान के जिस भी रूप को मानना चाहे हमें मान सकते हैं, ईश्वर का जो भी रूप हम मानना चाहे मान सकते हैं, और बिना भय भीत हुए हम मान सकते हैं।
आचरण का व्यवहार, आप पूजा पाठ आप जो भी करते हैं वो पूजा पाठ करने का आपको आपके आचरण का पूरा पूरा व्यवहार उसकी इजाजत संविधान देता है। प्रचार प्रसार करने का तो आप अपने धार्मिक विचारों का प्रचार प्रसार करते सकते हैं, लोगों को समझा सकते हैं, अपनी सूचनाएं दे सकते हैं। तो जैसे कि बहुत सी बार आप लोगों ने देखा होगा कि काफ़ी लोग अपने धर्म के बारे में बताते हैं, विचार प्रकट करते हैं, वो बता सकते हैं, क्योंकि वो अनुच्छेद 25 का जो भाग 4 है, ठीक है, अनुच्छेद 25 का जो क्लोज कहा जाता है इनको, ठीक है, जो क्लोज है उस चार में ये बात कही गई कि वो प्रचार प्रसार कर सकता है, ठीक है, परंतु वो जबरन मुझे नहीं कह सकता कि भाई तू मेरे धर्म को मान, मेरा धर्म बेहतरीन है, मेरा धर्म अच्छा है, ऐसा नहीं है। और अगर जैसे मान लीजिए मुझे कोई व्यक्ति अपने धर्म की बात बता रहा हूँ और मैं उसके धर्म के प्रति बहुत ज़्यादा क्या हो चुका हूँ कि नहीं नहीं यार इनका धर्म तो गजब है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, तो मैं उनकी जो विचारधारा है, उनकी जो पूजा पाठ का तरीका है या उनका जो सिस्टम है वो भी अपना सकता हूँ, क्योंकि मुझे मानने का जो अधिकार है ना और आचरण करने का अधिकार, इसमें पूरी छूट है कि मैं चाहूँ जिस भी धर्म को मान सकूँ। जैसा कि मैं आपको तीन चार दिन पहले का उदाहरण देता हूँ। मैं जब यहाँ से ऑफिस से घर जा रहा था तो भगवान कृष्ण के जो भक्त हैं, ठीक है, वो खड़े थे और वो हाथ में बुक्स लिए हुए थे, ठीक है, तो उनके हाथ में भगवत गीता भी थी, उनके हाथ में रामायण भी थी और भी बाकी अन्य किताबें थी। मैंने उनको देखा, मैं रुक गया। ओके, अब रुक गया, वो बुक्स डिस्ट्रीब्यूट कर रहे थे, कौन सी हिंदू धर्म की जो रिलीजियस ग्रंथ है वो, उसमें उन्होंने भगवत गीता थी, रामायण थी, महाभारत की भी थी और अन्य काफ़ी किताबें थी। तो मैं रुका, मैं मैं सर क्या कर रहे हैं आप? तो बोला ये बुक्स हैं सर। बोला हरे कृष्णा, हरे कृष्णा सर। बोले सर ये बुक्स है। बोला अच्छा, मैं क्या क्या बुक्स है? बोले सर ये ये बुक्स है। अब वो एक तरीके से अपनी सूचनाएं प्रचार प्रसार कर रहे हैं कि भाई भगवत गीता पढ़िए, महाभारत पढ़िए, रामायण पढ़िए। मैंने भी दो बुक्स खरीदी, ठीक है, एक तो मोह और संशय से परे था और एक होली जो स्पिरिचुअल है, स्पिरिचुअल जो योगा है उसकी बुक खरीदी। मैंने दो बुक्स खरीदी। अब वहां पर मुझ पर जबरदस्ती वो प्रेशर नहीं बना रहा, खरीद खरीद किताब, गाड़ी रोके तो खरीद, कैसे नहीं खरीदा, नहीं बिल्कुल भी नहीं सर, आप ले सकते हैं तो ले लीजिए, अगर आपकी इच्छा है तो आप ले सकते हैं। तो वहां पे पाबंदी नहीं, प्रचार प्रसार करो, प्रचार प्रसार के लिए बिल्कुल भी मना नहीं है। आप वहां पे खड़े होकर किताबें बेचो, आप किताबों के लिए लोगों को कह रहे हैं खरीदे, वो मना नहीं है। वहां पर उनको कोई मना करे नहीं, नहीं ये क्या कर रहे हो, तो वो व्यक्ति गलत है जो मना कर रहे हैं। ओके, तो इस प्रकार से हम हमारे धार्मिक विचारों का प्रचार प्रसार कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको दो तीन बातों का ध्यान रखना है। एक बात तो यहाँ पर यह है कि देखिए सभी के सभी हमारे जो मौलिक अधिकार हैं उन पर कुछ प्रतिबंध भी लगाए गए हैं, कुछ रोक भी लगाई गई। इस पर पहली रोक में तो यह बात कही गई कि किसी भी प्रकार की सार्वजनिक व्यवस्था, अगर सार्वजनिक व्यवस्था के लिए, स्वास्थ्य के लिए, इन चीजों के लिए अगर किसी भी प्रकार की हानि होती है तो हम लोग क्या करेंगे, हम धर्म में हस्तक्षेप कर सकते हैं। यहाँ पर अब राज्य या जो सरकार है वो कुछ नहीं बोलेगी, पर सार्वजनिक व्यवस्था और स्वास्थ्य के मुद्दों पर धर्म में हस्तक्षेप हो सकता है। ओके, वहां पर अगर व्यवस्थाओं को, कानूनी व्यवस्था को बनाने में जरूरत पड़ती है तो हम इनका सरकार रोक टोक कर सकती है, हस्तक्षेप कर सकती है। ओके, दूसरी बात इसमें यह कही गई, हिंदू जब शब्द का प्रयोग किया गया तो उस हिंदू में कौन कौन है, हिंदू धर्म के लोग तो हैं ही, उसके अलावा सिख, जैन और बुद्धिस्ट, ये भी हिंदू के नाम से ही शो करे गए, ठीक है। तो हिंदू में सिख, जैन, बुद्धिस्ट भी दर्शाए गए हैं। ओके, इसके अलावा यहाँ पर यह भी कहा गया है सिख जो कृपान रखते हैं, कृपान क्या होती है मैं बताता हूं आपको। कृपान आप लोगों ने देखा होगा, सिखों के पास एक छोटी सी तलवार सी होती है, छोटी सी तलवार सी होती है। वो कृपान रखने का भी अधिकार दिया है कि भाई वो कृपान आप अपने साथ रख सकते हैं, ले जा सकते हैं, ला सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि वो आपके धर्म की मान्यता है। और जैसे आपने देखा होगा कि जो सिख समुदाय से जो लोग होते हैं वो पगड़ी बांधते हैं, तो अब उनको पगड़ी बांधने का जो अधिकार है वो यहीं से मिलता है, क्योंकि आप आचरण कर सकते हैं, आप चाहे जैसा बिहेव, जो आपके धर्म कहता है आप वैसा बिहेव कर सकते हैं। ओके, तो आपको अगर इस राज्य को ऐसा लगता है कि सार्वजनिक सुवि-, सार्वजनिक सुविधाओं में, लोक नीति में या स्वास्थ्य में कहीं पर भी ऐसी जरूरत पड़ती है तो उस राज्य हस्तक्षेप कर सकता है। और एक बात यहाँ पर और ध्यान रखिएगा, समाज कल्याण की जब बात आती है, समाज के कल्याण के लिए भी अगर कुछ बातें ऐसी होंगी तो उन कल्याणों में भी सरकार हस्तक्षेप करेगी। जैसे कि हिंदू धर्म की जब बात हो, हिंदुओं में बात हो या किसी भी धर्म में बात हो, जैसे हिंदू धर्म में हम पहले बात कर चुके हैं कि, अ, महिलाओं को, अ, नीचे ली जाती है, उनका मंदिरों में एंट्री बनती, पर यह कहता है कि वहां पे सभी जो धार्मिक संस्थान है, जो हिंदू धर्म के जो सभी धार्मिक संस्थान है, उन सभी धार्मिक संस्थानों में इनकी एंट्री अलाउ होगी, सभी को समान रूप से, सभी को इक्वली वहां पे भेजा जाएगा। एक बात यहाँ पर और ध्यान रखिएगा, सभी धर्मों के लिए अगर किसी धर्म में मानवता के खिलाफ कोई काम हो रहा हो तो उस मानवता के खिलाफ के काम में सरकार, राज्य हस्तक्षेप कर सकता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हिंदू धर्म में सती प्रथा हो रही है कि भाई पुरुष हस्बैंड मर गया तो पत्नी को जला दो, काल कोठरी में बंद कर दो, ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, वो गलत है, उसको गलत कहा जाएगा। छुआछूत, अस्पृश्यता हो रही है, अनटचेबिलिटी हो रही है, अनटचेबिलिटी को वैसे आर्टिकल 17 बंद कर चुका है, छुआछूत बंद कर चुका है। अब छुआछूत बंद कर चुका है तो अब ऐसा नहीं है कि नहीं नहीं ये तो हमारे धर्म का मामला, हम छुआछूत करेंगे, नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते। और देखिए अनटचेबिलिटी को लेकर के मैं आपको ए-, एक और इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। आर्टिकल 17 में भी अस्पृश्यता या छुआछूत को एक्सप्लेन नहीं करा है कि छुआछूत है क्या, अनटचेबिलिटी है क्या, और वहां पे किसी जाति का यह वर्णन नहीं करा कि किसी जाति के साथ छुआछूत, अनटचेबिलिटी एक ऐसा व्यवहार है जहां पर आप दूसरों को अछूत, भाई नहीं नहीं हाँ, टच भी मत हो, वो वाला सिस्टम है। अब यहाँ पे अगर आप किसी जाति के साथ करते हो तो भी, अब बहुत सी बार आपने देखा होगा कि महिलाओं को काफी जगह क्या होता है, जब वो पीरियड्स के टाइम पर होती है, पीरियड्स के टाइम होती है तो उनको मना करा जाता है कि भाई आप यहाँ पर मत जाइए, यहाँ पर मत करिए, यहाँ पर मत करिए, ऐसे मत बैठिए, ये मत करिए। तो वो भी एक क्या है, अनटचेबिलिटी वाला भाव है। वो भी एक, वो चाहे तो आर्टिकल 17 के तहत केस ठोक सकती है, ठीक है, ऐसा व्यवहार करने के लिए मुझे। पर यहाँ पर यह भी मतलब नहीं है कि भाई कोई बिल्कुल ही गंदा सा व्यक्ति है <laughs> जो 2 साल 3 साल से नहाया ही नहीं हो और वो मेरे पास आकर के बैठ जाए और मैं उसे कुछ ही ना बोल सकूं, ऐसा नहीं है। मैं उसको बोला यार जाना यार, काहे का नहा धोकर क्या, फिर बोले अनुच्छेद 17, तो बोले थप्पड़ के दूंगा नहा कर क्या, अनुच्छेद 17 ये थोड़ी कहता तू नहाई हो मत, गंदा रही हो, तो वो वाली बात नहीं है।
तो आर्टिकल 17 छुआछूत, तो जैसा ऐसे काम आप नहीं कर सकते। जैसा कि अभी कुछ समय पहले आपने देखा होगा कि तीन तलाक का मुद्दा था, तीन तलाक के मुद्दे में संसद ने हस्तक्षेप करा, बोला नहीं ये गलत है, महिला इतना लंबा जीवन जो है एक पति के साथ बिता देती है, फिर वो एक समय जब भी इच्छा होती है वो तीन तलाक कह करके उसे छोड़ देता है, तो ये गलत है, तो उसको हटाया गया। तो मानवता के लिए चाहे किसी भी धर्म में, चाहे वो हिंदू धर्म में हो या मुस्लिम धर्म में हो, किसी भी धर्म में हो, उन धर्मों में अगर जहां मानवता के लिए सुधार करने होंगे तो राज्य सुधार कर सकता है। ओके, तो ये मुख्यतः दो तीन बातों का विशेष ध्यान अनुच्छेद 25 में रखा गया। अनुच्छेद 25 में उम्मीद करता हूं कि आपको पूरा पूरा क्लियर हो चुका होगा। ओके, अब जैसे मैं स्वास्थ्य के बाद अभी बताता हूं आपको, अभी कोरोना का समय था, हेल्थ मैटर्स था, तो अब हेल्थ मैटर्स के समय में सरकार को यह फैसला लेना जरूरी था कि सभी धार्मिक संस्थाएं बंद कर दी जाए, मंदिर, मस्जिद, चर्च, गुरुद्वारा सब बंद कर दिए गए, कर दिए गए। अब वहां पर कोई धार्मिक संस्था ये जाकर के, संगठन जाकर के नारेबाजी नहीं कर सकता कि अनुच्छेद 25 में हमें आजादी है, हम मान सकते हैं, हम आचरण कर सकते हैं, ठीक है, हम धार्मिक पूजा पाठ कर सकते हैं। तो सरकार ने बोला नहीं भाई, स्वास्थ्य का मुद्दा है, घर बैठो, बंद करना जरूरी है, चाहे कोई से ही धर्म के क्यों ना हो। तो और देखिए एक बात आपको और बताता हूं, भारत का जो धर्मनिरपेक्ष है और अमेरिका का धर्मनिरपेक्ष है, दोनों में थोड़ा सा अंतर है। भारत का धर्मनिरपेक्ष प्रोग्रेसिव धर्मनिरपेक्ष है, प्रगतिशील धर्मनिरपेक्ष है। प्रगतिशील धर्मनिरपेक्ष का मतलब क्या है कि ऐसा नहीं है कि सब कुछ धार्मिक संस्थाओं को या धर्म को ही सब कुछ मान लिया गया, ऐसा नहीं है। राज्य को भी कुछ अधिकार दिए गए और राज्य को समय समय पर यह भी कहा गया है कि भाई धर्मों में एक तो बराबर समान बर्ताव आप करें और सबके प्रति समान व्यवहार करते हुए सबको प्रगति का मौका हमें मिलना चाहिए। जैसा कि मैं आपको कहता हूं, हमारे यहाँ दिवाली की भी छुट्टी है तो ईद की भी छुट्टी है। हम्म, हमारे यहाँ पे दोनों छुट्टी है, हमारा गुड फ्राइडे पे भी छुट्टी मिलती है, गुरु नानक की जयंती पे भी छुट्टी मिलती है। तो छुट्टियां मतलब ये क्या है, प्रगतिशील, हम प्रोग्रेसिव है। और आप ये भी देखते होंगे कि जो हमारे नेता हैं वो सभी धर्मों के कार्यक्रमों में भी जाते हैं, प्रगतिशील है। अब पर अमेरिका का क्या कहता है कि आप बिल्कुल ही इंटरफेयर ना करें, आप बिल्कुल ही हस्तक्षेप ना करें, पर हमारा ऐसा नहीं है, हमारा प्रगतिशील है कि अगर कुछ कमियां कुछ समस्याएं होंगी तो उनको दूर कर करके हम बेहतरीन रूप में आगे बढ़ेंगे, ठीक है। और वैसे महात्मा गांधी एक बात कहा करते थे, महात्मा गांधी जी ने कहा था कि हम कहीं पर भी धर्म को छोड़ नहीं सकते, धर्म को नहीं छोड़ सकते। राजनीति में धर्म आधार ही बनेगा, राजनीति का पॉलिटी का आधार अगर कुछ है तो वो धर्म है। तो लोगों ने कहा ये कैसी बात कर रहे हो बापू, धर्म कैसे, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई इसी में बटे रह जाए जीवन भर। तो बापू कह रहे, बोले मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं क्या कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि अगर हिंदू धर्म में जो अच्छे विचार हैं, अच्छे गुण हैं, वो राजनीति में उतारने चाहिए। इस्लाम धर्म में जो अच्छे विचार हैं, अच्छे गुण हैं, वो राजनीति में उतारने चाहिए। सिख धर्म में, ईसाई धर्म में, बुद्धिस्ट धर्म में, जैन धर्म में जो भी विचार हैं वो क्या करने चाहिए, वहां उतारने चाहिए। जो अच्छे विचारों से क्या करना, हमें राजनीति करना, ओके। और धर्म अगर सच में मैं बात कहूं तो धर्म एक्चुअल में क्या होता है, धर्म बात करता है कर्तव्य की, बात करता है ड्यूटीज की।
ठीक है, कि हमारे कर्तव्य क्या है, हमारी ड्यूटीज क्या है। जब मान लीजिए मुझे ये कहा गया कि सर आपको इलेवेंथ का भी वीडियो बनाना, ट्वेल्थ का वीडियो बनाना, तो अब मैं धर्म संकट में फंस गया, कौन सा करूं, ये करूं ये करूं, तो फिर मैं सोचा पहले इलेवेंथ का बना देते हैं, ठीक है ना। जब ट्वेल्थ का रिकॉर्ड करेंगे ट्वेल्थ वालों को हाँ कर देंगे। <laughs> ओके, तो अभी इलेवेंथ वालों का बना रहे तो इलेवेंथ वालों को हाँ कर देंगे, नहीं तो कल को बोलेंगे सर आप हमारा को छोड़ के ट्वेल्थ वालों का वीडियो बनाओगे। तो वो क्या है, धर्म संकट में फंसना, मतलब मैं अपने कर्तव्य में फंस चुका हूँ, ये वाला करूँ या ये वाला करूँ। और डॉक्टर अंबेडकर क्या कहते हैं, डॉक्टर अंबेडकर कहते हैं कि धार्मिक कौन है। जब पूछा गया कि धार्मिक कौन है, तो बोले जो व्यक्ति अपने कर्तव्य को निष्ठावान होकर के पूरी सच्ची ईमानदारी से निभाता है और वही कर्तव्य उसका धर्म है और उसका सही से पालन करे कर्तव्य का, वही धार्मिक है। और बात सत्य है। तो हमें हमारे कर्तव्य जो है ना उन्हें कभी नहीं भूलना चाहिए, हमें हमारी ड्यूटीज को कभी नहीं भूलना चाहिए। ओके, फिर बात करते हैं अनुच्छेद 26 की, आर्टिकल 26, धार्मिक मामलों का प्रबंध मतलब मैनेजमेंट करने की स्वतंत्रता। अब इसमें क्या-क्या बातें लिखी गई वो देखिए। प्रबंध या मैनेजमेंट करने की स्वतंत्रता का मतलब क्या, आप मैनेज कर सकते हैं, जो आपके धार्मिक समुदाय के जो मामले हैं उनको आप मैनेज कर सकते हैं। धार्मिक संस्थाओं तथा दान से स्थापित सार्वजनिक सेवा संस्थाओं की स्थापना तथा उनके पोषण का अधिकार। आप कोई धार्मिक संस्था स्थापित कर सकते हैं, कोई दान से, ठीक है, आपने कोई डोनेशन दान दिया हो उससे कोई सार्वजनिक सेवा संस्था की स्थापना कर सकते हो और उसका पोषण कर सकते हैं, मतलब उसे आगे रेगुलरली बढ़ा सकते हैं, उसमें और आवश्यकता हो तो वो और आवश्यकता है आप कर सकते हैं। तो धार्मिक संस्थाओं की स्थापना कर सकते हैं, कोई सार्वजनिक सेवा संस्थान है उसकी स्थापना कर सकते हो, उनका पोषण कर सकते हैं, उसमें आपको राज्य सरकार कुछ भी नहीं बोलेगी, ठीक है, राज्य की पूरी परिभाषा हम लोग पढ़ चुके हैं। धर्म संबंधी जो निजी मामलों का स्वयं प्रबंध करने का अधिकार, धर्म से निजी, जो धर्म से जुड़े हुए जितने भी निजी मामले हैं उनका स्वयं प्रबंध करने का अधिकार है, उनका मैनेजमेंट आप खुद करेंगे, उनका मैनेज आप कर सकते हैं। पर देखिए धर्म संबंधी निजी मामलों, जैसे मैंने आपको भी क्या कहा, मैंने अभी आपको यहाँ पर क्या कहा, जैसे कि समाज कल्याण की जब बात होती है तो वो नहीं कर सकते। ओके, ये कुछ कॉमन पॉइंट्स है, ये कॉमन पॉइंट्स है आपको इस पूरे जो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है उसमें आपको याद रखना है, ठीक है ना। और ये जो यहाँ पर बातें कही गई वो अनुच्छेद 25 के अनुसार कही गई है, ये आपको ध्यान ही रखना है। तो यहाँ पर अब ऐसा नहीं है कि अब आप कह रहे हैं कि नहीं नहीं धर्म संबंधी निजी मामले का सबका प्रबंध हम करेंगे, मैनेज हम करेंगे, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। कुछ अगर कहीं कमी है तो उनको सुधार राज्य करेगा। संपत्ति, अगर कोई भी संपत्ति आपने अर्जित करी है, अर्जन करना, और उसका मालिकाना हक किसका होगा, उसी धार्मिक संस्था का होगा। जो संपत्ति आपने अर्जित करी उसका विधि के अनुसार संचालन करने का अधिकार भी आपका ही होगा। विधि मतलब जो भी कानून बना हुआ उसके अनुसार आप संचालन कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए कि मेरी कोई धार्मिक संस्था बनी हुई है और उस धार्मिक संस्था जब मेरे पास बनी हुई है और मैंने कोई पैसा अर्जित करा है, लोगों ने दान करा, जो भी कुछ करा, अब मेरी मर्जी है कि मैं लोगों को, गरीब बच्चों को खाना खुआ करके आऊं, हाँ तो अलाउ है, मैं कर सकता हूं, क्योंकि विधि के संपत्ति के विधि के अनुसार संचालन करना मेरे मर्जी, पर मैं उस पैसों का ऐसा इस्तेमाल करूं कि नहीं नहीं मुझे इन पांच लोगों को मारना है, ये गलत बात। अब विधि लो ये नहीं कहेगा कि आप पास पैसा है तो आप किसी को मार दो, नहीं, विधि के अनुसार, लॉ के अनुसार आप जो लोग कानून कहता है आप उसके अनुसार आप काम कर सकते हैं। सभी को अधिकार दिए गए, सभी धर्मों को अधिकार यहाँ पे दिए गए।
तो यह अधिकार क्या बात करता है, पूरे प्रबंध की बात करता है, मैनेजमेंट की बात करता है कि आप अपनी धार्मिक संस्थाओं, सार्वजनिक सेवा संस्थाओं, उनको स्थापित कर सकते हैं, उनका पोषण कर सकते हैं, उनको प्रबंध कर सकते हैं और आपने जो भी संपत्ति अर्जित करी है उसके मालिक आप हैं और उसका संचालन विधि के अनुसार आप लोग कर सकते हैं, किसी प्रकार की कोई समस्या आपको नहीं। अब यहाँ पर एक बात आपको ये ध्यान रखनी है, अगर देखिए आप दो भाग देख रहे हैं, एक आर्टिकल 25 है और दूसरा आर्टिकल 26, दो, दोनों में बात धर्म की हो रही है, पर यहां पर क्या हुआ है, व्यक्तिगत सुरक्षा दी गई है, एक इंडिविजुअल को बोला गया है, एक एक इंडिविजुअल को बोला गया, मैं चाहूं जिस धर्म को मानूं कोई दिक्कत नहीं, मैं चाहूं जिस धर्म को मानूं मुझे कोई दिक्कत नहीं, मुझे कोई समस्या नहीं, मैं चाहूं जैसा आचरण करूं मुझे कोई दिक्कत नहीं, मैं नास्तिक हूं तो नास्तिक भी धर्म में आ जाएगा, मैं नास्तिक हूं मैं नहीं मानता किसी को। वो वहां पर एक व्यक्तिगत एक इंडिविजुअल की बात करिए, आप कैसे हैं, अलग हैं, मैं अलग हूं, या व्यक्तिगत इंडिविजुअल है, पर यहां पर एक सामूहिक रूप से संविधान संरक्षण देता है। अब यहां पर किसी एक सामूहिक रूप क्या धार्मिक संस्था, अब वो किसी भी धर्म की हो सकती है, जो धर्म है आपका उसके कोई निजी मामले कोई से भी धर्म के हो सकते हैं, जिस धर्म ने संपत्ति और स्वामित्व अर्जित करा है और वो संचालन भी कर सकता है। तो यहां पर सामूहिक रूप से हुआ या व्यक्तिगत, यहां पर सभी धर्मों के व्यक्तिगत एक एक व्यक्ति को अधिकार दिए गए हैं धर्म के रिगार्डिंग, और यहाँ पे सभी धर्मों को सामूहिक रूप से बराबर अधिकार दिए गए कि इस धर्म को भी, इस धर्म को भी, इस धर्म को भी, इस धर्म को। तो आर्टिकल 25 और 26 में आपको ये बात ध्यान रखनी है। अब जब बात आती है कि हम किसको धार्मिक संस्था कहें, धार्मिक संस्था है क्या, तो इसके लिए कोर्ट ने दो तीन बातों का वर्णन करा। पहली बात तो कहा गया कि एक समूह होना चाहिए और समूह एक विचार रखता हो, एक समूह ऐसा होना चाहिए, एक संगठन होना चाहिए, ठीक है, पूरा एक ऑर्गेनाइजेशन, पूरा एक संगठन होना चाहिए। ऐसी दो तीन बातें उनमें मेंशन करी गई। तो अब उसमें मेंशन करेंगे और उसके हिसाब से हम क्या है, धर्म की मान्यता रखेंगे कि हाँ भाई ये धर्म है या नहीं है। अब जैसे आपने बहुत बार रामकृष्ण मिशन की बात सुनी होगी, तो कोर्ट कहता है कि जैसे रामकृष्ण मिशन है, अब ये रामकृष्ण मिशन क्या है, हिंदू धर्म के अंदर ही एक संप्रदाय है, ठीक है, हिंदू धर्म के अंदर ही एक संप्रदाय जो रामकृष्ण मिशन की तरफ चल रहा है, ठीक है। काफियों को मना कर दिया, बोला नहीं नहीं ये धर्म का नहीं है क्योंकि आपका जो हमने बातें कही वो उन बातों के आधार पर आप नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से अनुच्छेद 26 ये बात करता है। अब बात करते हैं अनुच्छेद 27 की, धार्मिक व्यय के लिए निश्चित धन पर कर की अदायगी से छूट। अब बहुत इंटरेस्टिंग बात यहां पे कही है, धार्मिक व्यय के लिए अगर आप कोई धार्मिक खर्चा करते हैं तो उसके लिए निश्चित धन पर कर की अदायगी से छूट, आप जो कर देंगे, आप टैक्स देंगे, उसकी अदायगी से छूट। देखिए मेरी बात समझिए, यहाँ पे बात कहना क्या चाहते हैं, हम सभी व्यक्ति कर पे करते हैं, मतलब टैक्स देते हैं। टैक्स क्या है, एक प्रकार से सरकार को दिया गया पेमेंट है, ओके, सरकार को दिया गया पेमेंट है जो कि हमें सरकार को देना होता है। टैक्स प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष दोनों रूप से होता है, और ये आप लोग अर्थशास्त्र में और भी पढ़ेंगे अगर जिन जिन बच्चों ने इकोनॉमिक्स ली है, जो भी टीचर आपको इकोनॉमिक्स पढ़ाएंगे इलेवन ट्वेल्थ में।
तो कर हम लोग सभी देते हैं कि जो को सरकार को एक कंपलसरी पेमेंट। यहां पर यह बात कही गई सरकार को जो कर दिया जाएगा, सरकार को जो टैक्स दिया जाएगा, सरकार वो किसी धर्म के काम में ना लगाए। क्या बोला है? सरकार किसी धर्म के काम में ना लगाए। क्यों? क्योंकि अगर सरकार ने टैक्स, अब सरकार को तो सभी ने दिया है, हिंदुओं ने, मुसलमानों ने, बुद्धिस्ट ने, जैन ने, पारसी ने, सिख ने, ईसाई ने, सबने दिया है। और कल को मान लो सरकार एक पर्टिकुलर धर्म के नाम पे ही वो पैसा लगा रही है, कर वाला, टैक्स वाला, तो फिर तो ये तो क्या हो गया, भेदभाव हो गया। हमारा धर्मनिरपेक्ष जो शासन की बात है वो शासन की व्यवस्था ही खत्म हो गई। ऐसा अलाउ नहीं है। तो यहां पर यही कहा गया है कि कर की अदायगी में छूट, मतलब जो भी हम लोग कर देंगे, टैक्स देंगे, उसमें राज्य किसी प्रकार का ऐसा एक धार्मिक के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता। पर यहां पर बात ध्यान रखिएगा, कर की और शुल्क, शुल्क की अलग बात करी गई है। शुल्क में यह कहा गया है, जैसे मान लीजिए धार्मिक यात्रा, तीर्थ यात्रा के लिए लोगों को सरकार भेजती है। अब उसमें सरकार ने मान लीजिए सबसे एक एक हजार रुपए लिए। अब वो एक एक हजार रुपए सरकार ने लिए, शुल्क लिया, वो क्यों लिया है? क्योंकि वहां जब तीर्थयात्री जाएंगे तो उनके लिए क्या होगा, अच्छी सुख सुविधा हो जाए। पर जो सबने टैक्स दिया उस टैक्स में से सरकार नहीं कर सकती, पर शुल्क लेकर के शुल्क जो है उस शुल्क से व्यवस्थाओं को सुधार सकती है, वहां अच्छा कर सकती है, उन लोगों के खाने पीने रहने की व्यवस्था कर सकती है। तो कर से आप कुछ नहीं कर सकते, टैक्स से आप कुछ नहीं कर सकते, पर सरकार शुल्क की मना नहीं करता संविधान। संविधान कहता है कि आप कर लेकर के ऐसा नहीं कर सकते, या किसी काम के लिए, किसी पर्टिकुलर धर्म के लिए आप ये नहीं कह सकते किसी व्यक्ति को आप कर दीजिए, टैक्स दीजिए, हमें ये काम करना है। तो धार्मिक भी है, अगर आप कोई धार्मिक खर्चा करते हैं तो उसके लिए निश्चित धन पर, एक लिमिटेड धन पर आपको कर की अदायगी से छूट, आपको कर टैक्स भी नहीं भरना पड़ेगा। तो आर्टिकल 27 कंप्लीट। तो फिर आते हैं आर्टिकल 28 में, राजकीय शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा निषिद्ध। निषिद्ध का मतलब है मना। अब इस बात को भी समझ लीजिए, इसमें भी चार बातें कही गई। ओके, राजकीय शिक्षण संस्थाओं, राजकीय शिक्षण संस्थाओं का मतलब क्या है? ऐसी शिक्षण संस्थाएं जो राज्य की हो। राज्य मतलब पूरी परिभाषा पढ़ चुके हैं, पर अपन शॉर्ट में कहें तो सरकार की। कोई भी ऐसा सरकारी शिक्षण संस्था, जैसे सरकारी स्कूल हो गया, सरकारी कॉलेज हो गया, ये सब कुछ, कोई भी ऐसी शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा निषिद्ध है। अब एक एक चीज को ध्यान समझो, ऐसी संस्थान जिनकी पूरी तरह रखरखाव कौन करता हो, राज्य करता हो। देखो पहले एक कॉमन बात समझना कि अगर कोई भी चीज सरकार द्वारा चल रही है, कोई भी शिक्षण संस्थान सरकार द्वारा चल रहा है, तो उसमें किसी पर्टिकुलर धर्म की आप शिक्षा नहीं दे सकते। आप वहां पे किसी पर्टिकुलर धर्म की कोई किताब के लिए आप ये नहीं कह सकते कि ये पर्टिकुलर धर्म की किताब चलाएंगे, हम ऐसा पढ़ाएंगे, ये कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी अलाउ नहीं। तो गवर्नमेंट स्कूल्स में, गवर्नमेंट कॉलेजेस में जो गवर्नमेंट चला रहे हैं उस पर बिल्कुल पाबंद है। इसमें चार वर्गीकरण है। पहला, ऐसे संस्थान जिनको पूरी तरीके से कौन चला रहा है, सरकार चला रही है। कौन चला रहा है, राज्य चला रहा है। अब जहां पे पूरा अगर कंट्रोल सरकार का, मतलब बनाया भी सरकार ने है और चला भी सरकार रही है, तो वहां पे तो क्या होगा, धार्मिक जो शिक्षा पूर्ण रूप से प्रतिबंधित होगी।
पूरी तरीके से क्या होगी, प्रतिबंधित होगी, पूरी तरीके से मना होगी। फिर दूसरे में कहा गया ऐसे संस्थान जिनका प्रशासन राज्य करता हो, मतलब चलाता राज्य है, लेकिन उनकी स्थापना किसी विन्यास या न्यास के तहत हो। विन्यास या न्यास का मतलब भाई कोई ट्रस्ट, कोई सोसाइटी, कोई स्पेशल कोई एक समूह ग्रुप, उसने वो बनाया हो, पर चला सरकार रही और वो उन्होंने जब बनाया है तो वो बनाया ही विशेष करके एक पर्टिकुलर धर्म के जो विचार है उनको बढ़ाने के लिए, पर्टिकुलर धर्म के विचारों को बढ़ाने के लिए। तो अब ऐसी जगह पर बनाया तो इन पर्टिकुलर धर्म के विचारों को बढ़ाने के लिए था, पर अब उसको सरकार चला रही, प्रशासन चला रहा है, तो यहां पर क्या होगा, अलाउ होगा, यहां पर पढ़ाया जा सकता है, यहां पर ऐसे जो विचार है उस पर्टिकुलर धर्म के पढ़ाए जा सकते हैं। पर अब वहां पर ऐसा नहीं है कि आप उस धर्म के सिर्फ विचार प्रस्तुत कर सकते हैं, किसी को वहां पर मानने के लिए बाध्य नहीं कर सकते, ठीक है, किसी के साथ धर्म के आधार पर वहां पर भेदभाव नहीं कर सकते। आपने बनाया है, आप रखिए, आप चलाइए, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, परंतु किसी को बाध्य नहीं कर सकते कि बोल हमारे साथ मान, नहीं, ये बिल्कुल भी अलाउड नहीं होगा। राज्य द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान, राज्य द्वारा मतलब सरकार ने मान्यता दी, ठीक है, जैसे कि आप बहुत सी बार देखते हैं कि स्कूल कॉलेजेस, ये स्टेट बोर्ड की स्कूल है, ये स्टेट बोर्ड का कॉलेज है, तो सरकार, सरकारी स्कूल सरकारी कॉलेज, ओके, तो ऐसा, तो राज्य द्वारा मान्यता प्राप्त जो संस्थान, राज्य ने, सरकार ने उसको मान्यता दे दी है कि हाँ भाई ये स्कूल है। और ऐसे संस्थान जो राज्य द्वारा वित्त सहायता प्राप्त हो, और ऐसे संस्थान जिनको राज्य ने क्या हो, फाइनेंस दिया हो, पैसा दिया हो, दोनों में अंतर समझिएगा। राज्य ने उसको संस्थान की मान्यता दे दी है, ठीक है। आप सभी जिस भी स्कूल से कॉलेज से पढ़ते हैं, वो चाहे स्टेट बोर्ड से मान्यता प्राप्त हो या वो चाहे सेंट्रल बोर्ड से मान्यता प्राप्त हो, मान्यता तो लेनी पड़ती है ना। मान्यता का मतलब क्या, मानने योग्य है भाई, मानने योग्य है। आज आप मेरी बात क्यों मानते हो, मुझे एक बात बताओ, मेरी बात क्यों मानते हो? क्योंकि मैं रिकॉग्नाइज कहां से हूं, मुझे मान्यता कहां से मिली हुई, निखिल सर, राहुल सर से मिली कि भाई हमारे सोशल की जो फैकल्टी है वो मनीष सर है। अब सोशल में जो ये बोले ये मान लेना ये सही है, तो मुझे रिकॉग्निशन कहां से मिला, मुझे मान्यता कहां से मिल गई, निखिल सर, राहुल सर से मिल गई। तो आप किसी, आप उस स्कूल में जा रहे हो, उस स्कूल में पढ़ रहे हैं और क्या, क्यों मान रहे हैं, क्योंकि राज्य ने, सरकार ने मान्यता दे रखी है इस स्कूल को, इसलिए हम पढ़ रहे हैं। और यहां पर क्या है कि ऐसे संस्थान जो राज्य की वित्त सहायता, यहां पर ऐसे संस्थान जो बने हैं कि राज्य ने फाइनेंस के लिए मदद करी हो, थोड़ा बहुत पैसा टक्का सरकार ने भी लगाया हो, तो ऐसे दोनों संस्थानों में क्या है, इच्छा से हो सकता है, अगर चाहो तो थोड़ा बहुत पढ़ा दो और चाहो तो नहीं पढ़ाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। तो ये आर्टिकल 28 हमारे पास कहता है। तो हमारे जो चार आर्टिकल है 25, 26, 27 और 28, ये चारों आर्टिकल धर्म की स्वतंत्रता की बात करते हैं। और यहाँ पे ये जो आर्टिकल्स है वो कंप्लीट होते हैं। और अब हम आते हैं धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जो कि आपकी किताब में चर्चा कर रखी है। अब आप लोगों ने क्या करा, आर्टिकल्स को समझ लिया ना, अनुच्छेदों को समझ लिया, तो अब किताब में जितनी भी बात लिखी हुई है ना, आपको बहुत आसानी से प्रेम भाषा में समझ में आ जाएगी कि कोई दिक्कत ही नहीं होगी।
अपने संविधान के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को अपनी पसंद के धर्म का पालन करने का अधिकार है। तो हम सभी को हमारा संविधान ये अधिकार देता है कि हम प्रत्येक धर्म के प्रत्येक व्यक्ति अपना अपने धर्म का क्या कर सकता है, पालन कर सकता है, अपनी पसंद से, अपनी इच्छा से किसी भी धर्म का पालन कर सकता है। इस स्वतंत्रता को लोकतंत्र का प्रतीक माना जाता है, सिंबल ऑफ डेमोक्रेटिक कंट्री माना जाता है। लोकतंत्र का प्रतीक क्यों? हम क्या बात करते हैं कि लोकतंत्र किसकी बात करता है? अगर आप देखेंगे तो लोकतंत्र, लोक मतलब जनता और तंत्र मतलब व्यवस्था, लोगों की व्यवस्था, जनता की व्यवस्था, और जनता में सभी आते हैं, चाहे किसी जाति, किसी वर्ग, किसी धर्म, कोई भी हो, सभी आते हैं, अमीर गरीब भी आते हैं, जनता की व्यवस्था है। तो उसका प्रतीक क्यों? क्योंकि हमारे सबके विश्वास होते हैं, हमारे सबकी आस्थाएं होती हैं। धर्म क्या है? हम आस्था की तो बात कर रहे हैं, हम विश्वास की तो बात कर रहे हैं, तो हम सभी के विश्वास की, हमारे सभी की आस्था का सम्मान भारत का संविधान करता है और इसीलिए इसको क्या है, लोकतंत्र का प्रतीक माना गया है, जो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। लोकतंत्र में अपनी इच्छा के अनुसार धर्म पालन करने की स्वतंत्रता को हमेशा बुनियादी सिद्धांत के रूप में स्वीकार किया गया है। ओके, तो बुनियादी सिद्धांत के रूप में है लोकतंत्र की। भाई अगर हम लोकतंत्र का सबसे एक बुनियादी सिद्धांत यह है कि अपनी इच्छा के अनुसार क्या हो, हम स्वीकार कर सकते हैं कि भाई हम इस धर्म को जो व्यक्ति मानना चाहे वो उस धर्म को माने। देखिए धर्म के हिसाब से अगर आप देखेंगे, राज्यों को देखेंगे, कुछ ऐसे देश होते हैं जो नास्तिक जिन्हें कहा गया है बिल्कुल कि भाई वो किसी धर्म को नहीं मानते, किसी भी धर्म को बिल्कुल भी नहीं मानते। एक कुछ ऐसे देश होते हैं जिन्हें आस्तिक कहा गया है, ठीक है, आस्तिक जो मतलब किसी एक पर्टिकुलर धर्म के लिए बने हो, ठीक है, पर्टिकुलर जैसे कि आप देखेंगे पाकिस्तान इस्लाम के लिए है, ठीक है, और काफ़ी यूरोप के कंट्रीज मेनली ईसाई धर्म के लिए, क्रिश्चियनिटी के लिए है, तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं। और फिर एक आते हैं धर्मनिरपेक्ष वाले, जो कि जैसे कि भारत, अमेरिका, ये ये सभी धर्मों के प्रति क्या समान बर्ताव अपनाते हैं और इसी को हम कहीं ना कहीं क्या कहते हैं, लोकतंत्र कहते हैं। देखिए लोकतंत्र का मतलब ये भी है, लोकतंत्र का सिर्फ मतलब ये नहीं होता कि हम वोट डाल दें, हमारे नेता चुन ले, नहीं। लोकतंत्र बात करता है विकल्पों की, लोकतंत्र बात करता है चॉइस की। भाई हमने राजतंत्र, जहां पर राजा की व्यवस्था चलती थी, हमने उससे बेहतरीन लोकतंत्र को क्यों कहते हैं? क्योंकि हमारे पास चुनने का मौका नहीं था। भाई लोकतंत्र में हम क्या कर रहे हैं, वोट डाल के नेता ही तो चुन रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है वो चॉइस की है, चुनने की बात है कि मुझे चुनने का अधिकार मिला हुआ है। और जब बात मैं चुनने के अधिकार की करता हूं तो मेरे पास सब कुछ चुनने के, के अधिकार में आता है। मैं कहता हूं ये वाला फोन नहीं, ये वाला फोन बेहतर है, यहां पर भी मेरे पास लोकतंत्र है। पर अगर मुझे कोई कहे कि नहीं यही फोन खरीदो, तो वहां पर भी लोकतंत्र खत्म होता है। मैं कहता हूं कि नहीं मैं तो यही काम करूंगा, मैं तो पढ़ाऊंगा ही, पर कोई कहे नहीं नहीं ये काम मत करो, यही काम करो, तो वहां पर भी लोकतंत्र की जान निकल जाती है।
लोकतंत्र हर जगह, जब घर में भाई को 10-11 बजे तक घूमने के लिए अलाउड कर दिया जाए और बहन को घर से पांच बजे पांच मिनट के लिए बाहर ना जाने दिया, तो वहां पे भी लोकतंत्र की आत्महत्या है। लोकतंत्र क्या है? लोकतंत्र बात करता है विकल्प की, ऑप्शंस की बात करता है, चुनने की बात करता है, आपके पास चुनने का अधिकार होना चाहिए। तो जब बात यहाँ पे धर्म की आ रही है तो धर्म में भी तो आपके पास क्या है, चुनने का अधिकार होना चाहिए कि भाई मैं तो इस धर्म को ही मानूंगा। और जैसा कि हमने चारों अनुच्छेदों में ये बात देखी है, ये बात कही गई आप चाहे जिस धर्म का पालन कर सकते हैं, हाँ, पर जबरन धर्म, धर्मांतरण नहीं करवा सकते, किसी को जबरदस्ती नहीं कह सकते कि तू इस धर्म को मान। तो अब आप यहां से देख सकते हैं कि ये जो धर्म है ये भी क्या है, लोकतंत्र की, धर्म चुनना भी लोकतंत्र का एक बुनियादी सिद्धांत बन गया। अब बात करते हैं आस्था और प्रार्थना की स्वतंत्रता। आपको आस्था मतलब आप विश्वास कर सकते हैं, भाई मुझे इन भगवान पे विश्वास है, मेरा इन पे विश्वास है, उनकी प्रार्थना करने की स्वतंत्रता, आजादी आपको है। भारत में प्रत्येक व्यक्ति को अपना धर्म चुनने और उसका पालन करने का अधिकार है। सभी को अपना अपना धर्म चुनने और उसका पालन करने का अधिकार है। देखिए वैसे तो जो धर्म है, धर्म क्या है, जन्म के हिसाब से आधारित हो जाता है कि भाई मैंने इस धर्म में जन्म लिया तो मैं इस धर्म का ही व्यक्ति हो गया, ओके, मैंने उस धर्म में जन्म लिया तो उस धर्म का व्यक्ति जन्म हो गया। कभी कभार पर क्या होता है कि कुछ व्यक्ति अपना इस धर्म से दूसरे धर्म में चले जाते हैं, उनको लगता है कि नहीं ये धर्म ज्यादा बेहतर है। धर्म क्या है, विचारों की तो बात करता है, आचरण की बात करता है, ऐसा बिहेव करना चाहिए, यही तो हमें धर्म सिखाते हैं। और जैसे कहा गया ना कि धर्म से संस्कार हमें मिलते हैं, संस्कार हमें मिलते हैं, तो उनको उसके विचार बढ़िया लगे तो उस धर्म में चले गए। तो हम सभी को क्या है, धर्म चुनने का और जो धर्म हमने चुना है उसका पालन करने का, मतलब उस रूप में चलने का हमें पूरा पूरा अधिकार है। धार्मिक स्वतंत्रता में अंतःकरण की स्वतंत्रता भी समाहित है। अंतःकरण की स्वतंत्रता, अब ये कहां लिखा है, आर्टिकल 25 में लिखा है। आर्टिकल 25 का जो पहला पा-, पार्ट है, पहला क्लोज है, उसमें लिखा है। अब अंतःकरण की स्वतंत्रता आप लोगों ने समझ ली, अगर नहीं समझते तो आपको यहां पर क्या होती दिक्कत आती, ये होता क्या है, ठीक है। अब आपने समझ ली तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, और यह भी पता लगा लिया आपने कौन से अनुच्छेद में लिखा हुआ है। अब जब कभी आप किसी से डिबेट कर रहे हैं, किसी से बातचीत कर रहे हैं, तो आप कह सकते हैं कि भारत का जो संविधान है धार्मिक स्वतंत्रता में अंतःकरण की स्वतंत्रता देता है। क्यों? क्योंकि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 के क्लोज 1 में लिखा हुआ है। तो आपके लिए क्या होगा, प्रूफ हो जाएगी आपकी बात। इसका अर्थ है कि कोई व्यक्ति किसी भी धर्म को चुन सकता है या यह निर्णय भी ले सकता है कि वह किसी भी धर्म का पालन नहीं करेगा। तो देखिए, धर्म चुनने में यह भी है कि मैं इस धर्म को मानूंगा और यह भी है कि मैं किसी धर्म को नहीं मानूंगा। मैं, मैं नास्तिक हूं, मुझे किसी पे विश्वास नहीं, मैं किसी धर्म को नहीं मानता, तो किसी धर्म को ना मानने का भी विचार कर सकता है। धार्मिक स्वतंत्रता का यह भी अर्थ है कि सभी व्यक्तियों को अपने धर्म को अबाध रूप से मानने, उसके अनुसार आचरण करने और प्रचार करने का समान हक होगा। तो सभी व्यक्तियों को अबाध रूप से मानने, आप मान सकते हैं अपने धर्म को, ओके, उसका आचरण कर सकते हैं भाई, जैसे पूजा पाठ, धार्मिक पूजा पाठ जो भी करनी है वो भी कर सकते हैं, उसका प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं। और ये कहां पे लिखी हुई है ये बातें, अनुच्छेद 25 का क्लोज सेकंड, क्लोज थर्ड और क्लोज फोर्थ, उनमें लिखी हुई है।
Okay, clause second third fourth में ये बात लिखी हुई है कि भाई मानने का, आचरण करने का और प्रचार करने का हक है। और पहले में क्या लिखी हुई है, अंतःकरण की स्वतंत्रता की बात लिखी हुई है। तो ये बातें अनुच्छेद 25 में लिखी हुई है जो कि हम लोग क्लियर कर चुके हैं। लेकिन धार्मिक स्वतंत्रता पर प्रतिबंध भी है, अब कुछ रेस्ट्रिक्शंस भी है, कुछ पाबंदियां भी है। क्या है? लोक व्यवस्था, नैतिकता और स्वास्थ्य के आधार पर सरकार धार्मिक स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगा सकती है। अब भैया कोई लोक व्यवस्था, जनता की कोई व्यवस्था हो, कोई नैतिकता का मामला हो, नैतिकता जैसे मैंने क्या कहा कि मानवता की जब बात उठती है, मैंने क्या कहा, जब मानवता की बात उठेगी, नैतिकता की बात उठेगी, स्वास्थ्य के आधार पर सरकार जो कि क्या है, राज्य है, वो क्या करेगी, प्रतिबंध लगा सकती है, रोक लगा सकती है। जैसा कि मैंने आपको स्वास्थ्य के आधार पर बताया, कोरोना का समय चल रहा था, अब कोई धार्मिक संगठन ये कहे कि नहीं नहीं हमारे तो जो धार्मिक स्थल है उनको खोला जाए, बिल्कुल भी इजाजत नहीं। स्वास्थ्य जरूरी, नैतिकता में, मानवता में अगर किसी धर्म में किसी प्रकार की कोई कुरीति चलती हुई आ रही है, उस कुरीति को नहीं माना जाएगा, क्योंकि वो नैतिकता मानवता के खिलाफ है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार असीमित भी नहीं है। अब ऐसा नहीं है कि आपको धार्मिक रूप से स्वतंत्र कर दिया, आजाद कर दिया, तो ऐसा नहीं है उसमें कुछ लिमिट्स नहीं है, लिमिट्स लगाई गई है, कुछ सीमित है, वो असीमित नहीं है। सामाजिक बुराइयों को दूर करने के लिए सरकार धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप कर सकती है। तो सामाजिक बुराइयां कोई भी हो, कोई भी कुरीतियां हो, उनको दूर करने के लिए सरकार उनमें हस्तक्षेप करेगी, इंटरफेयर करेगी। जैसे कि बात हुई सती प्रथा की, ठीक है, बात एक से अधिक विवाह करने की, ठीक है, एक से अधिक विवाह करना ऐसा नहीं है कि जैसे मैं हूं तो मैं दो तीन लड़कियों के साथ शादी कर लूं, बिल्कुल भी अलाउ नहीं है, ठीक है, ऐसा नहीं कर सकते। वहां पे ऐसे बात है कि जैसे कि मान लीजिए ये एक्स और वाई दोनों हस्बैंड वाइफ है, ठीक है, कल को ये मर गया, ठीक है, तो अब इसके पास पूरा पूरा अधिकार है कि दूसरे व्यक्ति से शादी कर सकती है। या मान लीजिए ये भगवान को बीच में प्यारी हो गई, तो इसको अधिकार है कि वो दूसरा व्यक्ति से शादी कर सकता है। ओके, तो एक से अधिक विवाह करना, मानव बलि, आपने बहुत सी बार देखा होगा, काफी लोग अंधविश्वास के चक्कर में, ठीक है, कभी कोई बाबा वाबा कह देता है नहीं नहीं मानव की बलि चढ़ेगी, इंसान को बलि चढ़ाना पड़ेगा, उसको मार करके यहाँ मेरे भोग लगाना पड़ेगा तभी तुम्हारा काम बनेगा, तो मानव बलि बिल्कुल भी अलाउ नहीं करी गई है। तो जो कुप्रथा है ना, उन कुप्रथाओं पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। मानवता के, नैतिकता के खिलाफ अगर कोई भी चीज है तो वहां पर राज्य हस्तक्षेप कर सकता है। जैसे कि मैंने आपको एक उदाहरण अभी तीन तलाक का भी दिया था। तो चाहे कोई सा ही धर्म हो, कहीं पर भी हो, अगर कुछ सामाजिक बुराई नजर आती है, अगर मानवता के खिलाफ नजर आता है, तो वहां प्रतिबंध लगाना राज्य का पूरा पूरा अधिकार है। ऐसे प्रतिबंधों को धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में हस्तक्षेप नहीं माना जा सकता। तो अब अगर कोई कहे कि सरकार तो प्रतिबंध लगा रही है, हर जगह रोक लगा रही है, रेस्ट्रिक्शंस लगा रही है, तो ये तो क्या है, सरकार हमारे धर्म को मानने में हस्तक्षेप कर रही है, इंटरफेयर कर रही है, ये तो बार बार में सरकार हमें मानने ही नहीं दे रही है, तो ये हस्तक्षेप नहीं माना जाएगा। इसको राज्य का अधिकार माना जाएगा कि उनका अधिकार है कि किसी भी प्रकार की सामाजिक बुराइयों को, कुरीतियों को खत्म करना, यह भारत का संविधान उसको अधिकार देता है।
अब देखिए तनाव, अब तनाव कब आता है, ठीक है, तनाव कब आएगा? तनाव का मतलब क्या, थोड़ा सा झगड़े वाला सा माहौल हो जाए, थोड़ा सा गुस्सा उस्सा तनाव वनाव आ जाता है, ऐसा स्ट्रेस जिसे आप कहते हैं। ये स्ट्रेस कब आएगा? जब राज्य किसी धर्म के मामले में हस्तक्षेप कर रहा हो, ठीक है, किसी बुराई को हटाने का काम कर रहा हो, ऐसा जब हस्तक्षेप कर रहा हो तो जो धार्मिक समुदाय के लोग हैं वो और सरकार, इन दोनों के बीच में तनाव, तनातनी हो जाएगी। ये बोलेंगे नहीं नहीं सरकार ने हस्तक्षेप करके हमारे धर्म को छेड़ा है, ये बोलेंगे नहीं सामाजिक बुराई को दूर करने के लिए हमने ये काम करा है। जब भी किसी धार्मिक समुदाय के कुछ क्रियाकलापों पर सरकार नियंत्रण लगाती है, उस समुदाय के लोग ये महसूस करते हैं कि वह उनके धर्म में एक हस्तक्षेप है। तो जब जब भी सरकारें, राज्य धार्मिक समुदाय का कोई भी क्रियाकलाप, कोई भी ऐसे काम पर सरकार अगर नियंत्रण लगाएगी, कंट्रोल लगाएगी, तो उस समुदाय के लोगों को क्या लगता है कि सरकार क्या कर रही है, हस्तक्षेप कर रही है, हमारे धर्म के मामले में हस्तक्षेप कर रही है, इंटरफेयर कर रही है। परंतु ये बात अधिकार संविधान भी देता है राज्य को कि अगर किसी भी प्रकार की कोई सामाजिक बुराई या सामाजिक कुरीति होती है तो उसको हटाने के लिए राज्य को पूरा पूरा अधिकार है। देखिए, अब बहुत सी बार क्या होता है, आप देखते हैं हमारे देश में अलग-अलग मुद्दों पर विवाद होते हैं। अब जो लोग विवाद करते हैं ना, उन लोगों को सच में भी ये नहीं पता होता कि हम विवाद किस बात पे कर रहे हैं। सही बता रहा हूं, बस वो कर रहे हैं। तो इसलिए आपको अगर हर सभी समस्याओं का समाधान चाहिए तो आप आराम से बैठ करके शांति से संविधान को पढ़िए, उसके एक एक पॉइंट को, एक एक क्लोज को समझिए, और फिर आप बता सकते हैं नहीं भाई देखो तुम दो लोग बात करो तो रुक जा, तू गलत है, तू भी गलत है, ऐसी बात नहीं, ये बात है, ठीक है। पर लोग समझना, सुनना, जानना नहीं चाहते। और अब तो सोशल मीडिया पे एक ऐसा ट्रेंड चल गया है कि एक मैसेज हजारों के पास फॉरवर्ड होता है और वो हजारों के पास क्या गलत मानसिकता पहुंचा देता है, गलत मानसिकता पहुंचा देता है, जो कि गलत बात है। संविधान ने सभी को अपने धर्म का प्रचार करने की स्वतंत्रता भी दी है, ठीक है। तो सभी को अपने धर्म के प्रचार करने की स्वतंत्रता, आजादी भारत का संविधान देता है। इसमें लोगों को एक धर्म से दूसरे धर्म में परिवर्तन के लिए मनाने का अधिकार भी शामिल है। देखिए यहां पर एक बात बताऊं, धर्म में परिवर्तन करने का मतलब खुद इंसान कर सकता है, कोई जबरन नहीं मना सकता। ये बात अभी आगे आ जाएगी इसमें कि कोई जबरन नहीं बना सकता। प्रचार प्रसार करना, भाई प्रचार प्रसार करने का मतलब यह है कि आज मैं आपको समझा रहा हूं, ओके, मैं आपको कोई चीज समझा रहा हूं, मैं क्या कर रहा हूं, जो आपकी किताब है उसमें जो विचार लिखे हुए हैं उनको मैंने पढ़ा और मैं अब अपने विचारों को आपके सामने प्रचार प्रसार कर रहा हूं, समझा रहा हूं ना कि भाई ऐसा है, ऐसा है, ये है, वो है। अब मान लीजिए कि अगर आप मेरे विचारों से संतुष्ट होते हैं तो आप वीडियोस कंटिन्यूसली देखते जाएंगे, एंडिंग तक देखते जाएंगे, ओके। और अब नहीं, नहीं, नहीं यार सर का तो समझ में नहीं आ रहा, छोड़ो, तो आप क्या हो जाएंगे, दूसरे की तरफ चले जाएंगे, मस्त रहो। तो बस वही वाली बात है। तो यहाँ पे प्रचार करने की आजादी है, अगर पसंद आए आप उनके धर्म में जुड़ना चाहते हो तो जुड़ जाइए, और नहीं है तो हट जाइए। कुछ लोग धर्म परिवर्तन का विरोध करते हैं। अब कुछ लोग धर्म परिवर्तन का विरोध करते हैं क्योंकि उनका मानना है जो धर्मांतरण है वो भय मतलब डर और लालच के आधार पर कराए जाते हैं। देखिए कुछ हद तक ठीक भी है, हो सकता है कि काफी बार जो धर्मांतरण कराए जाते हैं या जो धर्म का परिवर्तन कराया जाता है वो भय या डर के आधार पर कराया जाए, डरा दिया जाए कि नहीं भाई आप हमारे धर्म में आ जाइए, कुछ लालच कुछ पैसा सा दे करके करा दिया जाए। परंतु धर्म परिवर्तन असंवैधानिक नहीं है, संवैधानिक है, आप धर्म परिवर्तन कर सकते हैं, बस जरूरत है अपनी इच्छा से करें। कोई जबरदस्ती या जबरन कराएगा तो वो क्या हो जाएगा, असंवैधानिक हो जाएगा या गलत हो जाएगा। संविधान की जबरन धर्म परिवर्तन की इजाजत नहीं देता, ठीक है। आगे बात, तो संविधान भी जबरन मतलब जबरदस्ती आप धर्म परिवर्तन करो, नहीं आप हमारे धर्म में आओ, आप इस धर्म में आओ, उस धर्म में जाओ, तो ये जबरन जो धर्म परिवर्तन है इसकी इजाजत भारत का संविधान नहीं देता। भारत का संविधान इस बात को बिल्कुल नकार देता है कि आप धर्म का जो परिवर्तन है वो जबरन करें। हाँ, पर भारत का संविधान ये कहता है कि अगर इच्छा से मैं चाहूं तो मैं उस धर्म का पालन कर सकता हूं, मैं चाहूं जिस धर्म का पालन कर सकता हूं, परंतु इच्छा से अपनी मन मर्जी से। वह हमें केवल अपने धर्म के बारे में सूचनाएं प्रसारित करने का अधिकार देता है, जिससे हम दूसरों को अपने धर्म की ओर आकर्षित कर सकें। देखिए, अब बहुत इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे कही, जबरन धर्म परिवर्तन की इजाजत नहीं दी है, परंतु हम अपने धर्म की सूचनाएं प्रसारित कर सकते हैं, हम सूचनाएं बता सकते हैं, हम सूचना दे सकते हैं, हमारा धर्म ऐसा है, हमारे धर्म में यह बात कही गई है, हमारे उन ग्रंथों में, हमारे उन किताब में यह बात कही गई है। ओके, तो हम प्रचार प्रसार कर सकते हैं, हम बता सकते हैं, और हो सकता है उससे कि काफी लोग आकर्षित हो जाए, अट्रैक्ट हो जाए, और अट्रैक्ट हो जाएंगे तो जुड़ जाएंगे, और नहीं होंगे तो नहीं। पर ऐसा नहीं है कि बस बार बार जाकर के उनको रोज परेशान करना, जुड़ नहीं जुड़ा, अभी तक भी नहीं जुड़ा, जुड़ जुड़, देख नहीं तो ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, वो अलाउ बिल्कुल भी नहीं। अब बात करते हैं सभी धर्मों की समानता, ठीक है, कि सभी धर्मों की समानता, और सभी धर्मों की समानता का जो कॉन्सेप्ट है इसको हम लोग क्या कह देते हैं, धर्मनिरपेक्ष, कि हमारे सभी जो धर्म है वो क्या है, एक समान है, सब बराबर है, तो इसको क्या कहेंगे, धर्मनिरपेक्ष। विभिन्न धर्मावलंबियों का देश होने के कारण यह जरूरी है कि सरकार विभिन्न धर्मों के साथ समानता का बर्ताव करे। मतलब काफी अलग-अलग धर्मों को मानने वाले जो लोग हैं, तो इसके कारण यह है कि भारत की जो सरकार है, देश की जो सरकार है, वो विभिन्न धर्मों के साथ क्या करे, समानता का बर्ताव करे। वैसे तो देखिए समानता की जो बात है वो अनुच्छेद 15 में वैसे ही कर दी गई है कि कोई भी किसी के साथ जाति धर्म के आधार पर किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं हो सकता, परंतु हम यहाँ पे सभी धर्म के लोग रहते हैं, सभी धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं, तो ये जिम्मेदारी है राज्य की सरकार की कि वो क्या करे, सभी धर्मों के प्रति एक समानता वाला भाव प्रकट करे, सबको बराबर नजर से देखे। सरकार किसी विशेष धर्म का पक्ष नहीं लेगी, तो सरकार किसी भी धर्म का पक्ष नहीं ले सकती कि भाई हम इस धर्म की तरफ है या हम उस धर्म की तरफ नहीं है। इसीलिए तो क्या कहा गया, कहा गया कि जो कर का जो टैक्स का पैसा है वो किसी धर्म में के आयोजनों में नहीं हो सकता। भारत का कोई राजकीय धर्म नहीं है। राजकीय धर्म मतलब जैसे कि मैंने कहा नास्तिक, आस्तिक और धर्मनिरपेक्ष। हम किसी एक पर्टिकुलर धर्म के प्रति आस्तिक नहीं किया, यही भारत का धर्म होगा, ठीक है, सबसे पहले यही है और बाद में फिर सारे बाकी। नहीं, हम धर्मनिरपेक्ष हैं, हम सभी धर्मों को एक समान नजर से देखते हैं। राज्य द्वारा संचालित शैक्षणिक संस्थाओं में न तो किसी धर्म का प्रचार किया जाएगा, न ही कोई धार्मिक शिक्षा दी जाएगी और न ही उसमें प्रवेश के लिए किसी धर्म को वरीयता दी जाएगी। अब राज्य द्वारा मतलब सरकार जिन शैक्षणिक संस्थाओं को चला रही है उसमें ना तो आप धर्म का प्रचार प्रसार कर सकते हैं, ना कोई धार्मिक शिक्षा दे सकते हैं कि भाई आपने किसी प्रकार के कोई धार्मिक जो ग्रंथ है किसी धर्म का वो पढ़ा दिया, वो भी नहीं कर सकते।
और नहीं आप धर्म के आधार पर किसी को वरीयता देंगे कि नहीं नहीं हम तो इसी धर्म के लोगों को लेंगे, ऐसा नहीं है। और ये कहां पे करी गई ये बात? आर्टिकल 28। कहां करी गई ये बात? आर्टिकल 28। देखिए अब आप हर चीज को देखिएगा, आपको ये बात समझ में आ जाएगी। विशेष धर्म का पक्ष नहीं ले सकती, तो ये चीज आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा आर्टिकल 27 में नजर आ रही है। ओके, अनुच्छेद 27 में, यह अनुच्छेद 28 में, 25 26 अपन करी बात पूरी कर चुके हैं। इन प्रावधानों से धर्मनिरपेक्षता का जीवन और को जीवन और बल मिलता है। मतलब ये जब बातें आती हैं तो इससे और लगता है कि हाँ भारत धर्मनिरपेक्ष देश है, बिल्कुल एक बेहतरीन शानदार जबरदस्त जिंदाबाद राष्ट्र है। तो आज क्या है, मैं हम लोगों ने क्या कवर करा, आज हमने कवर करा है अनुच्छेद 25, 26, 27 और 28, और इसके साथ जितना भी आपका बुक कंटेंट है वो पूरा का पूरा अपन लोगों ने क्या कर लिया, कवर कर लिया। अगर आप सिर्फ और सिर्फ इस बुक कंटेंट को पढ़ेंगे तो क्या होगा, आप इलेवेंथ तक सीमित रह जाएंगे। पर अगर आप सिर्फ और सिर्फ इनको पढ़ेंगे तो आप बड़े लेवल तक ज्ञान ले लेंगे। परंतु आप ये पूरा लेक्चर देख करके दोनों को एक साथ पढ़ लेंगे ना, तो आप शानदार जबरदस्त व्यक्ति बन जाएंगे। आपको पूरा ज्ञान भी होगा, आपके इलेवेंथ में अच्छे मार्क्स भी आएंगे। आप लोगों से जब वार्तालाप करेंगे, आप विचार रखेंगे, उन विचारों को प्रकट करने में भी आपके पास कुछ प्रूफ होगा। ये बात वहां पर लिखी हुई है, उस अनुच्छेद के उस भाग में इस जगह लिखी हुई। ओके, मैं उम्मीद करता हूं आपके ये जो लेक्चर्स है वो शानदार जबरदस्त जिंदाबाद चल रहे होंगे। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और जो तैयारी है आपकी कलेक्टर बनने की उसे जारी रखिए। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। कैसा लगा लेक्चर ये जरूर बताइएगा और ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। और मैंने पहले भी कहा है, आपको शेयर करते वक्त सोचने की आवश्यकता नहीं किसको करना है किसको नहीं, सभी को करो, चाहे कॉलेज की तैयारी हो, कॉम्पिटिशन की कर रहा हो, कुछ भी कर रहा हो, इलेवन ट्वेल्थ में हो, नाइन टेंथ में हो, सबको शेयर कर दो। वीडियोज जो देखेगा उसको शिक्षा मिलनी चाहिए, शिक्षा का अधिकार है अनुच्छेद इक्कीस ए के तहत। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।